Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं अपने इस वीडियो में बहुत ही simple but useful cooking tips लेके आई हूँ। उम्मीद है आप लोग को अच्छे लगेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन को क्लिक कर दें सो that आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दें। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। होटल वाली चटनी ये तो लगभग सभी को पसंद है। आज मैं इसे घर में बड़ी आसानी तरीके से बनाने बताऊंगी। आपको करना है क्या है कि धनिया की पत्ती या फिर पुदीना की पत्ती, मैंने यहाँ पे धनिया की पत्ती के चटनी, धनिया की पत्ती यूज़ कर रही हूँ। इन्हें लहसुन और हरी मिर्च के साथ पीस लें। यहाँ तक तो सब सेम है, जैसे चटनी बनानी है, जैसे धनिया की पत्ती की चटनी बनती है या पुदीने की पत्ती, लहसुन और मिर्च देके इसे पीस लें। अब जब ये पीस जाए, पेस्ट बन जाए, तो इसमें आपको दही ऐड करनी है और जितनी दही ऐड कर रहे हैं उसी हिसाब से चाट मसाला और नमक फिर ऐड होगा। मैंने यहाँ पर ज़्यादा पानी यूज़ नहीं किया है क्योंकि मुझे पतली चटनी नहीं चाहिए थी, थिक चाहिए थी। अगर आपको होटल जैसी ही एकदम सेम टू सेम पतली चाहिए तो आप पानी ऐड कर सकते हो। आपको सिर्फ दही ऐड करना है और चाट मसाला और नमक, और फिर इसे फेंट कर आप फेंट दें, आपका होटल जैसी चटनी तैयार है। अगर मोटी रखना चाहते हैं तो इसमें पानी ऐड ना करें और होटल जैसे पतली रखना चाहते हैं तो थोड़ा पानी ऐड कर लें। आपको वही टेस्ट मिलेगा। और यही नहीं, आप इस चटनी को फ्रीज़ में दो से तीन दिन तक स्टोर भी कर सकते हैं। नेक्स्ट टिप मेरा पालक को लेके है। कई बार पालक ज़्यादा आ जाने की वजह से कुछ स्टोर करना पड़ता है, तो इसलिए लंबे समय तक स्टोर करने के लिए इसके रूट्स को निकाल दें। पहले तो इसको धो लें, देन इसके रूट्स को निकाल दें। अब इसे पेपर नैपकिन में लपेट कर एयर टाइट कंटेनर में डालकर फ्रीज़ में रखें। इससे ये एक हफ्ते तक तो चल जाते हैं। दूसरा तरीका इसे स्टोर करने का है कि इसको आप प्यूरी बना लें। इसमें लहसुन डालकर आप इसे पीस लें और जब एक स्मूथ पेस्ट तैयार हो जाए तब आप इसे एयर टाइट कंटेनर में करके फ्रीज़ में डाल दें। इससे भी ये काफ़ी लंबे समय तक चलते हैं। और अगर इसके जब भी आपको बनाना हो पालक पनीर या भी कुछ, तो आप इसमें इसके कलर, पालक का जो कलर है उसको मेंटेन करने के लिए उसमें आप जस्ट हाफ लेमन जूस डाल दें। इसका, इससे पालक का कलर भी चेंज नहीं होगा।
पालक का जो पेस्ट है, जो हमने स्टोर किया है, प्यूरी जो होता है, उसे आप अगर यूज़ की बात की जाए तो आप इसका इस्तेमाल दाल पालक में, पालक पनीर में, आलू पालक, पालक पराठा या पालक पूरी, कॉर्न पालक, पालक दाल डोसा, पालक पास्ता, पालक इडली और भी ऐसी कई चीज़ें आप आराम से बना सकते हो। कई बार ऐसा होता है कि अचानक से गेस्ट आ जाते हैं या फिर खीर बनाना पड़ता है या सेवई बनानी पड़ती है और दूध घर में कम होता है। तो आज मैं एक स्पेशल ट्रिक लेके आई हूँ। अगर आपके घर में दूध कम है तब भी आप अच्छा खासा राबड़ी या खोआ बना सकते हो, अपनी सेवई और खीर में डाल सकते हो, दूध को गाढ़ा कर सकते हो। तो उसके लिए क्या करना है कि आपको दूध उबालना है और जो फ्रेश ब्रेड होते हैं उसके चारों तरफ से आपको काट लेनी है, जो बीच का पार्ट है ब्रेड का वही लेना है और उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर आप उसको दूध में मिक्स कर दें और उसको उबालते रहें। ये बिल्कुल पूरी तरह दूध में घुल जाएगा और आपका दूध गाढ़ा हो जाएगा। और सबसे कमाल की चीज़ है कि ब्रेड अपना स्मेल नहीं छोड़ता, इसे पता नहीं चलता कि ब्रेड है इसमें डाला है, और ये गाढ़ा भी हो जाएगा और आपके खीर या फिर सेवई में कोई भी इसका इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा, ये और भी ज़्यादा बल्कि टेस्टी हो जाएंगे। यहाँ मैंने 400 ग्राम दूध लिया है, तो इसे गाढ़ा करने के लिए मैंने दो ब्रेड का यूज़ किया है। आप अपने दूध के अमाउंट के हिसाब से ही उसी तरह ब्रेड का यूज़ करें। मेरा ये टिप खीर बनाने को लेकर है। खीर या फिरनी जब भी बना रहे हो वो तो प्रोसेस तो सेम ही है, दूध, चीनी और चावल या फिर मूंग दाल बना का बना रहे हो तो सेम प्रोसेस से बनता है। बट होता क्या है कि कभी किसी के अच्छे बन जाते हैं और कभी नहीं बन पाते हैं। तो इसके लिए एक सिंपल टिप यही है कि जब आप खीर बना रहे हो या फिरनी बना रहे हो तो चीनी पहले ना डालें। जब देख लें कि पूरा चावल गल चुका है, पूरी अच्छी तरह से गल जाना चाहिए चावल, ज़रा सा भी कनी नहीं रहना चाहिए। चावल जब पूरी तरह गल जाए तभी आप इसमें चीनी ऐड करें। इससे आपके खीर या फिरनी का टेस्ट दोगुना हो जाएगा। कई बार क्या होता है कि फ्रिज में खाना स्टोर करने से फ्रिज से बू आने लगती है। तो सिंपल सा आप क्या करें, ऑरेंज का जो छिलका होता है, पिल होता है, उसे आप एक दिन के लिए फ्रिज में रख दें, ओवरनाइट के लिए फ्रिज में रख दें। इससे क्या होगा कि फ्रिज में जो स्मेल आती है, बैड स्मेल, वो सब चली जाएगी। ओके फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे कुछ नए टिप्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।